सैंतालीस साल के एक व्यक्ति ने कथित तौर पर अपने घर में पंखे से लटककर आत्महत्या कर ली। घटना Maharashtra के रायगढ़ जिले के महाड शहर की है। बताया यह जा रहा है कि जब से उस व्यक्ति को यह बात पता चली थी कि उसने कोविड की जो वैक्सीन लगवाई है वह खाड़ी देशों में मान्य नहीं है, वह परेशान था। उसे ये डर था कि वह वापस Kuwait नहीं जा पाएगा।
Athwik को ब्लड कैंसर है। उसके माँ बाप उसके इलाज कराने में असमर्थ हैं। इन्हें आपकी एक छोटी सी मदद की ज़रूरत है। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएं और अथविक की उम्मीद बने।
जानते हैं पूरा मामला क्या है। इंडियन एक्सप्रेस की खबर के मुताबिक मरने वाले व्यक्ति का नाम Siraj Mapkar है। वह Kuwait में एक oil unit में काम करता था। इसी साल मार्च में भारत लौटा था। सिराज को Covaxin लगी थी। सिराज के परिवार का ये दावा है कि ये जानने के बाद कि Covaxin Kuwait में अप्रूव्ड नहीं है, इस कारण वह Kuwait नहीं जा पाएगा। सिराज परेशान था। Mahad city पुलिस ने इस मामले में एक्सीडेंटल डेथ रिपोर्ट दर्ज की है। पुलिस का ये कहना है कि कोई सुसाइड नोट बरामद नहीं हुआ है। एक पुलिस अधिकारी ने अखबार को बताया, उसके परिवार के सदस्यों ने हमें बताया था कि Kuwait वापस नहीं जाने के कारण वह परेशान था। उन्होंने हमें बताया कि उन्हें वीजा नहीं मिल रहा था क्योंकि उन्होंने एक टीका लिया था जिसकी Kuwait में मंजूरी नहीं है। उसने Kuwait जाने के लिए कर्ज भी लिया था। पोस्टमार्टम के बाद सिराज के परिवार को उसकी बॉडी सौंप दी गई है। वहीं सिराज के भाई नासिर ने कहा, चूंकि उन्हें वापस जाना था इसलिए उन्होंने टीके की दोनों खुराक ले ली थी, लेकिन इस महीने की शुरुआत में उन्हें ये पता चला कि काम के लिए Kuwait वापस जाने के लिए उन्हें वीजा नहीं मिलेगा। तब से वे बहुत परेशान थे। बिजनेस अखबार मिंट की एक रिपोर्ट के मुताबिक खाड़ी देशों की ओर से अप्रूव्ड वैक्सीन लगवाने वालों के लिए Kuwait एक अगस्त से देश में एंट्री की अनुमति देगा। Kuwait की यात्रा करने वालों के लिए R T P C R test उड़ान भरने से पहले और Kuwait पहुंचने के सात दिनों के भीतर क्वारंटीन के दौरान कराना अनिवार्य होगा। Kuwait की कैबिनेट ने यह भी फैसला लिया है कि पूर्ण टीकाकरण वाले नागरिक ही देश के बाहर जा सकते हैं। वहीं Kuwait टाइम्स की एक खबर के मुताबिक Kuwait के स्वास्थ्य मंत्रालय ने केवल Oxford AstraZeneca, Pfizer, BioNTech, Moderna और जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन को ही मंजूरी दी है। अपने अपने देशों को लौट चुके हजारों लोग Kuwait लौटने की उम्मीद लगाए बैठे हैं। हालांकि उनके सामने सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या Kuwait चीन और भारत की वैक्सीन को मान्यता देगा या फिर नहीं। सवाल यह भी है कि क्या Kuwait भारत में दी जाने वाली कोविशील्ड वैक्सीन को मंजूर करेगा या नहीं। इन मुद्दों पर कोई स्पष्टता नहीं होने के कारण लौटने की उम्मीद करने वालों के पास केवल एक ही विकल्प है कि वह इंतजार करें।
शुरुआती संकेत बताते हैं कि Kuwait में स्वास्थ्य मंत्रालय कोविशील्ड को कंसीडर करेगा। हालांकि सीधे तौर पर कोविशील्ड का नाम नहीं लिया गया है, इसलिए कोविशील्ड लगवाने वाले कुछ भारतीय भी चिंतित हैं, जबकि कोविशील्ड को दुनिया के नब्बे से ज्यादा देश मान्यता दे चुके हैं। Kuwait टाइम्स से बातचीत करते हुए Kuwait में रहने वाले एक भारतीय ने बताया, एक अगस्त से पहले एक महीने से भी ज्यादा का वक्त है। उम्मीद है कि इस दौरान हमें Kuwait से अच्छी खबर मिलेगी। मैं पॉजिटिव हूं कि Kuwait सरकार कोविशील्ड को मंजूरी देगी। भारतीय दूतावास हमारी परेशानी से अवगत है। हमें उम्मीद है कि वे हमें Kuwait लौटने की अनुमति देने के लिए Kuwait को मनाने का अतिरिक्त प्रयास करेंगे। आपके लिए खबर लिखी है हमारे साथी डेविड ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।